पुरा दिन बुलट पर गेडिया मार मार कर अगर आपके बाल भी फ्रीजी एंड ड्राई हो गए है तो हेर इस्पा टीटमेंट सिर्फ आपके लिए है फर्स्ट स्टेप में बालों को शैंपू किया जाता है ताकि बालों की ओल एंड डर्ट क्लीन हो सके सेकंड स्टेप हेर इस्पा क्रीम को मिक्स किया जाता है थर्ड स्टेप में हेर के छोटे छोटे पार्टिशन करके क्रीम को उनमें अच्छी तरीके से अपलाई किया जाता है फुर्फ श्टेप में पैसा वसूल, हेड मसाज वा भई वा फिप्थि स्टेप बोडी मसाज की जाती है इस तरीके से तो मेरी बंदी भी मेरे हाथ नी जगड़ती जिस तरीके से शेलून वाले ने जगड़ रके वा भे next step में hair को steam किया जाता है और हां येवाली smile की तुम्हें बता नहीं भूलिया मौल्ले की lawn या पागल होई है next step के अंदर वापस से हमारे hair wash किया जाते है इस step में hair dryer के दुरू हमारे बालों को सुखा जाता है dryer करने से हमारे बाल damage और तूटने लगते हैं इसलिए यह product हमारे बालों को healthy और regrowth करने में help करता है तो final result यह रहा हमारे बाल पहले से healthy और moist दिख रहे हैं